तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर सभी किसानों के लिए अच्छी खबर आ चुकी है। माननीय प्रधानमंत्री जी 28 जुलाई 2023 को PM Kisan Samman Nidhi Yojana की अगली किस्त जारी करने वाले हैं। इस किस्त को लेकर आप सभी किसान भाई अभी रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन करने का क्या फ़ायदा मिलेगा, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे पहले आपको pmkisan के पोर्टल पर मैं ले चलता हूं और यहां पर आप देख सकते हैं पिछली किस्त है वो सत्ताईस फरवरी को मिली थी। अब अगली किस्त है वो अट्ठाईस जुलाई को मिलेगी, यानी पूरे पाँच महीने बाद मिलेगी। तो इसके लिए आपको गूगल में जाकर सर्च करना है पीएम इवेंट, यानी जो ऑफिशियल घोषणा की है मोदी जी ने, वो मोदी जी की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी PM event, PM event dot government dot in, welcome to PM event, यही आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। ये आधिकारिक वेबसाइट है माननीय प्रधानमंत्री जी की। कोई भी कार्यक्रम होता है, कोई भी योजना का पैसा जारी करना होता है तो इस पर पहले ही बता दिया जाता है, प्रचार शुरू कर दिया जाता है। तो ये मोदी जी का पोर्टल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है PM Narendra Modi transfer to fourteen instalment PM Kisan आठ पॉइंट पाँच करोड़ बेनिफिशरी, यानी आठ पॉइंट पाँच करोड़ किसानों के खातों में दो दो हज़ार रुपये की किस्त है वो माननीय प्रधानमंत्री जी जारी करने वाले हैं। अब यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि आठ पॉइंट पाँच करोड़ किसानों को जो पैसा मिलेगा वो अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार तेईस को सुबह ग्यारह बजे मिलना शुरू हो जाएगा। अब ग्यारह बजे पैसा मिलेगा तो इसके लिए आप अपना रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। अब रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, क्यों करना है, क्यों ज़रूरी है, वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर आगे लिखा हुआ रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर देख लीजिए रजिस्टर नाम लिखा हुआ है और ये पोर्टल पर आप रजिस्टर कर सकते हैं। अभी बहुत सारे किसानों ने पहले ही रजिस्ट्रेशन कर दिया है, आप भी अपना रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है, इसके लिए यहाँ पर आपको साइड में एक रजिस्टर ऑप्शन दिख रहा है, इस रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर इवेंट लिखा है माननीय pm kisan चौदहवीं किस्त जारी। इस पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। जैसा कि यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल चुका हूँ। अब यहाँ पर ओटीपी भेजे ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप भी अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। अब ओटीपी हैज़ बीन सेंट, यानी मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जा चुका है। तो अब यहाँ पर मेरे मोबाइल पर मैं इंतज़ार कर लेता हूँ। जैसा कि मेरे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका है, ओटीपी आया छियासठ जीरो दो सौ तिरासी। अब यहाँ पर इसे कॉपी कर लेना है और ओटीपी यहाँ पर दर्ज कर देना है। तो यहाँ पर मैं ओटीपी डालकर सबमिट कर देता हूँ। इसी तरह आपको करना है। ओटीपी सबमिट करने के बाद फॉर्म खुल चुका है। इस फॉर्म में सबसे पहले लाभार्थी किसान का नाम डालना है, जो भी किसान का नेम है जिसका भी आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। उसके बाद आपको अपना संगठन चुनना है, आप क्या काम करते हैं, संस्था, कॉलेज, पढ़ाई वगैरह करते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। तो हमें यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, जैसे फार्मर डाल देता हूँ। और यहाँ पर नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी डाल सकते हैं और यहाँ पर आप अपनी सारी डिटेल है आराम से डाल दीजिएगा। अगर कोई डिटेल नहीं डालना चाहते हैं तो उसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर हम मेल आईडी को खाली छोड़ देते हैं। मेल आईडी डालने के बाद पिन कोड भी डाल देते हैं, रजिस्टर कर देते हैं। अब सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो चुका है। इस तरह आपको भी बताएगा। अब यहाँ पर आप देख लीजिए आपके मोबाइल पर एक एसएमएस मिलेगा, एक आपकी मेल आईडी पर एसएमएस मिलेगा, दो एसएमएस आपको मिलेंगे।
तो जो मेरे मोबाइल पर एसएमएस आया इसमें लिखा है thank you for your register PM Kisan fourteen installment PM Kisan Yojana की किस्त है और जिस दिन जारी होगी यानी 28 जुलाई को, उस दिन आपको इसी एसएमएस को ओपन करना है। यहाँ पर एक लिंक दिया है, इस लिंक पर क्लिक करना है और किस्त जारी होने से 30 मिनट पहले यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल पर वो माननीय प्रधानमंत्री जी खुद बटन दबाते हुए वीडियो दिखाएंगे, यानी खुद बटन दबाएंगे उस समय आप खुद लाइव वीडियो देख सकते हैं किस्त जारी करते हुए का। तो इसलिए आपसे रजिस्ट्रेशन करवाया गया है कि आप माननीय प्रधानमंत्री जी को देख सकें। धन्यवाद।